जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ कामाख्या, जय जय तारा, जय जय तारा। मैं आपको, मैं आचार्य एकदेव गुरु मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। अब एक ही राशि में, एक ही नक्षत्र में राहु और गुरु बृहस्पति युति किए हुए थे, जो गुरु चंडाल योग का निर्माण हो रहा था। अब जो है राहु और गुरु बृहस्पति जिस नक्षत्र में थे वहाँ से बाहर गुरु बृहस्पति आ गए हैं भरणी नक्षत्र में, और राहु अश्विनी नक्षत्र में ही हैं, मेष राशि में ही। अब गुरु बृहस्पति जो है भरणी नक्षत्र में, मेष राशि में और शुक्र की नक्षत्र में हैं, गोचर कर रहे हैं, जो चमत्कारी लाभ देने वाले हैं। तो अभी तक मैंने मेष राशि का मैंने बता चुका हूँ, मेष लग्न वाले का, और वृषभ राशि वृषभ लग्न वाले को भी बता चुका हूँ, मिथुन लग्न मिथुन राशि वाले को भी बता चुका हूँ। अब हम बात करते हैं आज कर्क राशि वाले के लिए। कर्क राशि के लिए गुरु का जो है ये दसम भाव में गोचर कर रहे हैं, जो पंचम दृष्टि से देख रहे हैं दूसरे भाव को, सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं चतुर्थ भाव सुख भाव को, नवम भाव से रोग शत्रु भाव को देख रहे हैं। तो आपके लिए ये गुरुदेव बहुत ही अच्छा लाभ देने वाले हैं। आपके इनकम बढ़ जाएंगे, आपके अंदर जो चिड़चिड़ापन आ गया था वो चिड़चिड़ापन खत्म होगा। थोड़ा आप सोच समझ के बोलेंगे, थोड़ी आप जो आपकी वाणी में थोड़ा वेट आएगा। इस टाइम में आपका जो खर्चा है वो कुछ आप घर के सुख साधन में भी आप खर्चा कर सकते हैं। अगर कोई कर्ज था तो वो कर्ज भी चुकाएंगे इस टाइम में।
अगर कोई रोग था तो रोग से भी आप मुक्ति पाएंगे। दवाई नहीं खा रहे थे, दवाई सूट नहीं कर रहा था, अब वो सूट करने लगेगा। और आपका जो बिजनेस नहीं चल रहा था, अब वो धीरे धीरे बिजनेस भी आपका इजाफा बढ़ जाएगा। इस टाइम में एक ही चीज़ आप ध्यान रखना, कोई ज़रूरतमंद आदमी हो, उनको आप जितना सेवा करेंगे उतना अच्छा रहेगा। अपनी माता को जितना सेवा करेंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा। माता पिता गुरु धर्म कर्म जितना करेंगे उतना आपके लिए ये अच्छा साबित होगा, ताकि आपका सुख भाव का मालिक भी शुक्रदेव हैं। तो इसलिए आप जित गुप्त नवरात्रि चल रहा है, इसमें अगर आप मैया का जितना पूजा पाठ करेंगे, धर्म कर्म करेंगे, कुमारी कन्या को जितने अभी स्कूल के टाइम चल रहा है, बच्चे को पढ़ाई लिखाई में जितने ज़रूरतमंद बच्चे को अगर आप दान पुण्य करते हैं तो और ही आपका सुख सुविधा में तरक्की मिलेगा। इस टाइम में आपको एक सलाह और दे रहे हैं, आप जितना पानी को आप बेफो जितना ज़रूरत हो उतना ही खर्चा करें, ऐसे मत पानी को वेस्ट मत करें। ये भी आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। उसके बाद नहाने के पानी में बाल्टी में पहले आप गंगा जल डाल दें, थोड़ी सी कपूर डाल दें, थोड़ी सी चंदन का इत्र डाल दें और थोड़ी सी हल्दी डाल दें। फिर पानी भर के फिर अपने आप नहाएंगे तो ये आपको चमत्कारी लाभ देगा। हो सकता है आप कोई जेवर भी ले सकते हैं, गोल्ड का भी ले खरीदने का योग बनता है। दूसरी नई प्रॉपर्टी भी लेना चाहते हैं वो भी आप ले सकते हैं। ये आपके लिए अच्छा समय आ रहा है।
तो अगर आप ज़्यादा मतलब जितना आप मेहनत करेंगे ताकि आपके दसम भाव में गुरु बृहस्पति का गोचर है, कर्म आपका जितना प्रबल होगा और इनकम भी, लाभ भी उतना ही प्रबल होगा। और श्रद्धा जो भी करे, श्रद्धा और विश्वास से करें, आपको ज़बरदस्त लाभ मिलेगा। अब अपने वाणी को मैं यहीं पे विराम देता हूँ। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि दूसरा कोई एपिसोड अपलोड होगा तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने मित्रों को भी शेयर करें। इसी के साथ जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ तारा, जय जय तारा, जय जय तारा।